Hello friends, welcome to my channel. Aaj hum banayenge garlic matar mushroom, वो भी मलाई के साथ। आज हम कोई क्रीम का यूज़ नहीं करेंगे, जो सिंपल घर पर मलाई होती है उससे भी आप रेस्टोरेंट जैसी जो mushroom ki sabji बना सकते हैं। तो चलिए इस रेसिपी को अब हम शुरू करते हैं। सबसे पहले तो पैन में मैंने लिया है थोड़ा सा तेल, और ये तेल मैंने लिया है 4 से 5 टेबलस्पून। तो अब हम तेल को जो है गर्म होने देंगे। तो जब तेल गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा ज़ीरा। ज़ीरा मैंने आधे चम्मच के हिसाब से लिया है। और ज़ीरा डालने के बाद 2 से 3 मैं डालूंगी रेड चिलीज़, तीखी हैं तो आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। 7 लहसुन की कलियां डाली हैं, 2 हरी इलायची डाली है छोटी, और इसी के साथ ही 1 चम्मच मैं डालूंगी Corriander seeds, यानी कि जो धनिया के बीज होते हैं वो। और हम इसे थोड़ा सा भून लेंगे और इसी के बाद हम डाल लेंगे एक बड़ा बाउल मैंने प्याज का डाला है। तो बहुत ज़्यादा बारीक भी नहीं काटा है, मीडियम चॉप्ड किया है क्योंकि हमें इसका जो है पेस्ट बनाना है। अच्छे से भून लेंगे ताकि जो प्याज है बहुत ज़्यादा जो कच्चा ना हो, और बहुत ज़्यादा भी नहीं पकाना है इसको, बिल्कुल लाइट ब्राउन ही करना है हमें प्याज को। जब ये लाइट ब्राउन हो जाए तब हम इसे तो जो है थोड़ा सा ठंडा करके फिर इसे मिक्सी में पीस लेंगे। जो प्याज है बिल्कुल लाइट ब्राउन हो चुका है, हम इसे साइड में निकाल लेंगे। इसी तेल में थोड़ा सा और तेल डालकर जो हमने मशरूम काट कर रखे हैं उसे जो है फ्राई कर लेंगे। ये देखिए मैंने मशरूम बीच में से कट किए हैं, थोड़ा लंबा कट किया है मैंने, बहुत ज़्यादा बारीक भी नहीं किए हैं। और इसे जो है मशरूम बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, हल्का सा अगर फ्राई कर लीजिए। और 2 से 3 मिनट ही फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा भी नहीं इसका कलर चेंज करना है हमें, जस्ट हल्का फ्राई करना है इसको। ये देखिए मशरूम कितने बढ़िया लग रहे हैं। और अब हम इसे निकाल लेंगे और अब करते हैं तड़के की तैयारी। यहाँ पर मैंने लिए हैं 3 चम्मच के करीब बटर। अगर आप बटर में बनाएंगे इसको तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। और जो हमने मसाला तैयार किया हुआ है उसको इसमें डाल देंगे और अच्छे से जो है भून लेंगे इसको। 2 से 3 मिनट फ्राई करने के बाद इसमें डालेंगे टमाटर की प्यूरी। यहाँ पर मैंने लिए हैं 4 टमाटर लिए थे, मीडियम साइज़ के थे, ना तो बहुत ज़्यादा बड़े थे ना छोटे थे। उसकी मैंने जो प्यूरी, फ्रेश प्यूरी तैयार की है और इसमें डाल दी है। और अब हम इसे 5 से 6 मिनट पकाएंगे। थोड़ा सा मैंने इसमें पानी ऐड किया है ताकि ये अच्छे से पक सकें। जो टमाटर है उसकी खटास को हमें जो है कम करना है, बहुत ज़्यादा ख़त्म भी नहीं करना है, तो अच्छे से उसे पका लेना ज़रूरी है। सब्जी में उबाल आने लग गया है तो अच्छे से हम इसे हिलाएंगे और उसके बाद हम इसमें करेंगे मसाले ऐड। मसाले आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। मैं इसमें डालूंगी थोड़ी सी हल्दी, मैंने 1/4 चम्मच के करीब हल्दी ली है। आधे चम्मच से भी कम मैंने ली है काली मिर्च, और थोड़ा सा मैंने रेड चिली पाउडर लिया है। और स्वाद के अनुसार आप नमक डाल सकते हैं इसमें। अच्छे से जो है मिक्स कर लेंगे।
और जो मसाले हैं उसको अच्छे से पकाना बहुत ज़रूरी है। हमें कम से कम 4 से 5 मिनट इसको पका लेना है। लो फ्लेम पर पकाएंगे हम इसको। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे मलाई। जब gravy अच्छे से पक जाए उसके बाद हम इसमें मलाई डालेंगे। और मलाई डालने के बाद भी हमें इसे अच्छे से पका लेना है, यानी कि कम से कम 5 मिनट और इसे लो फ्लेम पर पकाएंगे। अगर आपको gravy बहुत ज़्यादा थिक नहीं पसंद, गाढ़ी नहीं पसंद, तो आप इसमें दूध भी ऐड कर सकते हैं। अगर दूध नहीं डालना है तो आप इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं। तो gravy आप अपने हिसाब से गाढ़ी या पतली कुछ भी रख सकते हैं। तो मलाई को अच्छे से जो है मिक्स कर लें और उसके बाद 2 से 3 मिनट जो है मलाई को अच्छे से पकाएं ताकि जो उसकी फ्लेवर है वो उसमें अच्छे से रच जाए। अब 4 से 5 मिनट हो चुके हैं और अब मैं इसमें डाल दूंगी मशरूम जो हमने पहले से ही फ्राई किए हुए हैं मशरूम। और इसी के साथ हम थोड़े से मैं इसमें अपने टेस्ट के लिए मटर ऐड कर रही हूँ। अगर आपको मटर नहीं पसंद तो आप मत डालिए, अगर पसंद है तो डाल लीजिए। यहाँ पर मैं डालूँगी मटर। मैंने छोटी कटोरी ली है मटर की, तो उबले हुए मटर मैंने पहले से ही रखे हुए थे, तो आप इसमें उबले हुए मटर डालिए क्योंकि gravy में मटर नहीं पकते, तो आप उबाल कर मटर इसमें ऐड कर सकते हैं। किसी किसी को मटर पसंद होते हैं, किसी को नहीं होते हैं, तो आप उस हिसाब से जो है मटर डाल सकते हैं। यहाँ सिर्फ मैंने कलर के लिए थोड़े से मटर डाले हैं। और अब हम इसे कम से कम 2 से 3 मिनट तो ढककर पका लेंगे। तो 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। ये देखिए gravy कितनी बढ़िया तैयार हुई है। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे बताइएगा। ये थोड़ी लाइट की वजह से इसका जो कलर है थोड़ा लाइट नज़र आ रहा है, बट ये जो बहुत ब्राउनिश बनी है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो please subscribe and share my channel. Thank you.